प्यारे बच्चों, आज के वीडियो में हम लोग मॉडल स्पीड टेस्ट चौथा हल करेंगे। इसमें के 35 प्रश्न सामाजिक विज्ञान के हम हल करेंगे। आप सभी लोग पीडीएफ के लिए बहुत परेशान रहते हैं, तो इसके लिए हमने टेलीग्राम चैनल की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दी है। वहाँ से आप लोग टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करके वहाँ से पीडीएफ आप लोग प्राप्त कर सकते हैं। बाकी चैनल पर सारी प्लेलिस्ट बनी हुई है, वहाँ से जेकर जाकर जो है आप अपने वीडियो देख सकते हैं। तो आइए शुरू कर वीडियो का फर्स्ट क्वेश्चन 126 नंबर दिया गया है कि भारतीय उपमहाद्वीप में कृषि के प्राचीनतम साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। कहाँ से प्राप्त हुए हैं? ऑप्शन आपका दिया गया है ब्रह्मगिरी से, और दूसरा ऑप्शन है बुर्जहोम से, तीसरा ऑप्शन मेहरगढ़, चौथा आपका दिया है कोल्डिहवा से। तो आपका इसमें राइट आंसर कौन सा होगा? मेहरगढ़। मेहरगढ़ से कृषि के प्राचीनतम साक्ष्य मिले हैं। 127 नंबर देखो प्रश्न दिया गया है कि निम्नलिखित में से किसको चालकोलिथिक युग भी कहा जाता है? तो इसमें आपका तीसरा वाला ऑप्शन सही होगा, ताम्र पाषाण युग। तो ये देखो नाम आपका बदल के दिया गया है, तो किसी भी तरीके से क्वेश्चन को तोड़ मरोड़ के आपके सामने प्रस्तुत किया जाएगा। आप जो भी आपके नए क्वेश्चन आपके सामने आ रहे हैं उनको अच्छे से नोट डाउन करते चलिएगा, लिखते चलिएगा, और परीक्षा के एक दो दिन पहले उनका रिवीजन करके तब जो है पेपर देने जाना है। तो अगला प्रश्न आप, मूर्ति पूजा का आरंभ कब से माना जाता है? तो इसमें 128 नंबर प्रश्न का राइट आंसर होगा पूर्व आर्य काल से, यानी जो आर्य लोग आए थे उससे पहले मूर्ति पूजा प्रारंभ हो गई थी। तो फर्स्ट ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। एक सौ उनतीस नंबर प्रश्न आपका दिया गया है कि विशाल स्नानागार किस पुरातत्व स्थल से प्राप्त हुआ है? तो इससे पहले भी ए, एक वीडियो में हमने आपको बताया था, उसमें लिखा लिखा था कि मोहनजोदड़ो से क्या प्राप्त हुआ है था, तो विशाल स्नानागार प्राप्त हुआ है। तो ये क्वेश्चन कई तरीके से आपको घुमा फिरा के पूछ रहा है। तो तीसरा ऑप्शन इसमें राइट हो जाएगा, मोहनजोदड़ो से विशाल स्नानागार प्राप्त हुआ था। अगला क्वेश्चन आपका 130 नंबर दिया गया है, गौतम बुद्ध के ने किस स्थान पर निर्वाण प्राप्त किया था? तो गौतम बुद्ध ने कुशीनारा लिखा है इसमें, कहीं कहीं आपको कुशीनगर भी मिल जाएगा। तो गौतम बुद्ध ने निर्वाण प्राप्त किया था कुशीनारा में। फर्स्ट ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा 130 नंबर क्वेश्चन के लिए। अगला प्रश्न आपका दिया गया है 131 नंबर, किस शासक के काल में चतुर्थ बौद्ध संगीत का आयोजन कश्मीर में हुआ था? तो चतुर्थ बौद्ध संगीति का आयोजन कनिष्क के समय में हुआ था, और कनिष्क जो थे वो कश्मीर के शासक थे, कश्मीर में ही जो है इसका आयोजन किया गया था। तो आपको कई तरीके से क्वेश्चन पूछा जाता है। चार बौद्ध संगीतियाँ हुई थी और चारों को आपको रट लेना है।
अगला एक सौ बत्तीस नंबर प्रश्न आपका दिया गया गुलाम वंश का संस्थापक कौन था? तो कुतुबुद्दीन ऐबक था गुलाम वंश का संस्थापक। अगर यही आपका क्वेश्चन बदल सकता था कि गुलाम वंश का वास्तविक संस्थापक कौन था तो आपका इल्तुतमिश होता। तो ये भी आपको ध्यान रखना है कि गुलाम वंश का वास्तविक संस्थापक किसे माना जाता है, तो इल्तुतमिश को माना माना जाता है। और ऐसे अगर पूछेगा गुलाम वंश का संस्थापक कौन था तो कुतुबुद्दीन ऐबक होगा। तो ये आपको ध्यान रखना है। 133 नंबर प्रश्न आपका दिया गया है कि वास्को डिगामा भारत कब आया था? तो ये आया था चौदह सौ अट्ठानबे में। तीसरा वाला ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। क्वेश्चन ये घुमा सकता है, कैसे पूछेगा आपसे कि भारत में पहला यूरोपीय यात्री कौन था? तो वास्को डिगामा आया था। और कब आया था? तो चौदह सौ अट्ठानबे में आया था। ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला प्रश्न आपका दिया गया है एक सौ चौंतीस नंबर, किन यूरोपियों ने भारत में प्रथमतः समुद्रिक व्यापारिक केंद्र स्थापित किए थे? तो सबसे पहले व्यापारिक केंद्र किसके स्थापित थे? तो पुर्तगालियों के। दूसरा वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न आपका देगा 135 नंबर, भारत में सोलह सौ तेरह ईस्वी में अंग्रेजों ने पहली फैक्ट्री कहाँ स्थापित की थी? तो आपका आंसर होगा सूरत। सूरत में पहली बार फैक्ट्री स्थापित की गई थी। चौथा वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न आपका दिया गया है कि भारतवर्ष में ब्रिटिश साम्राज्य का संस्थापक कौन था? तो भारत में ब्रिटिश साम्राज्य का संस्थापक लॉर्ड रॉबर्ट क्लाइव को माना जाता है। तो तीसरा वाला ऑप्शन इसमें राइट हो जाएगा एक सौ छत्तीस नंबर प्रश्न में। एक सौ सैंतीस नंबर प्रश्न दिया गया किसको भारतीय पुनर्जागरण का पिता कहा जाता है? तो इसमें राइट आंसर आपका होगा राजा राम मोहन राय को भारतीय पुनर्जागरण का प्रणेता माना जाता है, पिता माना जाता है। तो ये आपको ध्यान रखना है। और राजा राम मोहन राय ने ब्रह्म समाज की स्थापना की थी और स्वामी दयानंद सरस्वती ने क्या किया था, इन्होंने जो है रामकृष्ण मिशन नामक संस्था चलाई थी और दयानंद सरस्वती ने आर्य समाज की स्थापना की थी, ठीक। और राम ये रामकृष्ण परमहंस जो थे स्वामी स्वामी विवेकानंद के गुरु थे। तो ये भी आपको ध्यान रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न था और इस प्रश्न से कई प्रश्न आपके बन जाएंगे। एक सौ अड़तीस नंबर प्रश्न आपका दिया है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना की थी, तो इसमें आपका फर्स्ट ऑप्शन सही है एवो ह्यूम। एवो ह्यूम ने जो है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना की थी। एक सौ उनतालीस नंबर प्रश्न की जो है आपका दिया गया है कि कांग्रेस की प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष कौन थी? तो कांग्रेस की प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष थी आपकी सरोजिनी नायडू। तो तीसरा वाला ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। आप सभी लोगों को कमेंट बॉक्स में लिखना है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी, तो सभी लोग कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएंगे।
नेक्स्ट प्रश्न पर चलते हैं तो 140 नंबर प्रश्न दिया गया है कि केंद्र में द्वैध शासन किस अधिनियम के अंतर्गत स्थापित किया गया था? तो ये आपका अधिनियम था भारत सरकार अधिनियम 1935। इसके अंतर्गत जो है सरकार ने द्वैध शासन प्रणाली जो है लागू की थी। एक सौ इकतालीस नंबर प्रश्न दिया गया कि भारतीय संविधान सभा का गठन किया गया था भारत सरकार अधिनियम 1935 के अंतर्गत, क्रिप्स मिशन 1942 के अंतर्गत, कैबिनेट मिशन 1946 के अंतर्गत या भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस के अंतर्गत। तो इसमें आपका जो तीसरा वाला ऑप्शन सही है, कैबिनेट मिशन योजना 1946 के अंतर्गत जो है भारतीय संविधान सभा का गठन किया गया था। तो एक सौ इकतालीस नंबर का राइट आंसर तीसरा वाला होगा, ध्यान रखना। अगला प्रश्न आपका दिया गया है कि एक सौ बयालीस नंबर, भारत के संविधान के निर्माण में संविधान को कितना समय लगा? संविधान निर्माण में कितना समय लगा था? दो साल ग्यारह माह अठारह दिन। इसमें आपका फर्स्ट वाला ऑप्शन राइट हो जाएगा। तो ध्यान रखना ये जो क्वेश्चन आपका है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है और कई बार पूछा गया है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है।
तो तैंतालीस नंबर प्रश्न आपका दिया गया है कि भारतीय।
अगर संविधान के निर्माण के समय संवैधानिक सलाहकार कौन थे? तो भारतीय संविधान जब बन रहा था उस समय संवैधानिक सलाहकार कौन थे? तो एक सौ तैंतालीस नंबर में जो राइट आंसर आपका होगा बी एन राव। ठीक, तो बी एन राव जो थे संवैधानिक सलाहकार थे। और डॉक्टर बी आर अंबेडकर कौन थे? तो ये प्रारूप समिति थी उसके अध्यक्ष थे। और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद कौन थे? तो ये संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष थे, ये ध्यान रखना है। और अस्थायी अध्यक्ष की बात करेगा तो थे कौन? सच्चिदानंद सिन्हा। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और के एम मुंशी जो ऑप्शन इसमें दिया गया है ये आपके थे प्रारूप समिति के एक सदस्य थे। और एक सौ चौवालीस नंबर प्रश्न दिया गया है कि भारत का संविधान किस तिथि को अपनाया गया था? तो ये भी क्वेश्चन आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट है और बड़ा कन्फ्यूजन वाला होता है कि जिस तिथि को अपनाया गया था वो तिथि और जिस तिथि को लागू हुआ था वो तिथि, ये इसमें कन्फ्यूजन हो जाता है। तो ध्यान रखना जो संविधान किस तिथि को अपनाया गया था तो छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास, दूसरा वाला ऑप्शन इसमें सही है। अगला प्रश्न आपका देखते हैं, 145 नंबर दिया गया है, भारतीय संविधान कब लागू हुआ था? तो भारतीय संविधान लागू हुआ था भैया 1950 में 26 जनवरी, जिस दिन हम लोग गणतंत्र दिवस के रूप में मनाते हैं। तो फर्स्ट वाला ऑप्शन इसमें राइट होगा, 26 जनवरी 1950। एक सौ छियालीस नंबर प्रश्न दिया गया, भारतीय संविधान में किस अनुच्छेद के अंतर्गत नागरिकों को मौलिक अधिकार प्राप्त किए गए हैं? तो प्रदान किए गए हैं आपका दूसरे वाला ऑप्शन अनुच्छेद 12 से लेकर 35 तक भारतीय संविधान में नागरिकों को मौलिक अधिकार दिए गए हैं। एक सौ सैंतालीस नंबर प्रश्न दिया गया है कि भारतीय संविधान कैसा है? तो भारतीय संविधान आपका कठोर भी है और लचीला भी है। तो इसमें आपका चौथा ऑप्शन सही हो जाएगा, अंशतः कठोर और अंशतः लचीला, यानी लचीला भी है और कठोर भी है। एक सौ अड़तालीस नंबर प्रश्न दिया गया है कि यह है धन विधेयक है, इसका निर्णय कौन करता है? तो धन विधेयक का निर्णय कौन करता है? लोकसभा अध्यक्ष करता है। दूसरा ऑप्शन इसमें राइट होगा। अगला प्रश्न आपका देगा, सौर मंडल के मध्य में स्थित तारा कौन सा है? तो सौर मंडल के बीच में कौन स्थित है? तो इसमें आपका तीसरा ऑप्शन सही होगा, सूर्य। सूर्य जो है वो सौर मंडल के मध्य में ही स्थित है, जिससे सारे ग्रह और उपग्रह क्या है, चमकते हैं। 150 नंबर प्रश्न दिया गया है कि भूपर्पटी के अचानक कंपन को क्या कहते हैं? भूपर्पटी के अचानक कंपन को क्या कहते हैं? तो भैया भूकंप कहते हैं। तीसरा वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। एक सौ इक्यावन नंबर इक्यावन नंबर प्रश्न दिया गया है कि एक महासागर जो रोमन लिपि के एस अक्षर के की तरह दिखता है वह कौन सा है? तो इसमें आपका चौथा ऑप्शन सही हो जाएगा, अटलांटिक महासागर। तो चौथा वाला ऑप्शन लगा लेंगे। अगला प्रश्न आपका दिया गया है, पृथ्वी की आंतरिक संरचना का बाहर से भीतर का क्रम क्या है? बाहर से भीतर को जाना है तो सबसे पहले आपका आ जाएगा भूपर्पटी और उसके बाद आएगा मेंटल, फिर आएगा क्रोड। तो ये आपको ध्यान रखना है, कक्षा सात की जो भूगोल किताब है उसमें आपका दिया गया है। पहले भूपर्पटी है, उसके बाद ऊपरी मेंटल है, फिर निचला मेंटल है, फिर बाह्य बाह्य क्रोड है और आंतरिक क्रोड है। तो इसका जो क्रम है वो सही है दूसरा नंबर ऑप्शन में, भूपर्पटी, मेंटल और क्रोड। एक सौ तिरपन नंबर प्रश्न आपका देगा, झूम खेती को निम्न में से किस दूसरे नाम से जाना जाता है? तो झूम खेती को स्थानांतरित खेती के नाम से भी जाना जाता है। झूम खेती कैसे होती है? जो आदि मानव जो आपके वनों में लोग रहते हैं यानी आदिवासी लोग होते हैं, वो अपने कुछ जंगलों को काट कर खेती करते हैं और जब वहाँ पर खेती होना कम हो जाता है, पैदावार कम हो जाती है, तो उसको उसको छोड़ करके दूसरी जगह फिर से जंगलों को काटते हैं और वहाँ पर खेती करते हैं, तो वो आपकी झूम खेती कहलाती है। अगला प्रश्न आपका दिया गया है कि एक सौ चौवन नंबर, भारत मुख्यतः एक है, तो ऑप्शन में आपके दिया गया है विकसित देश, औद्योगिक देश, पूंजीवादी देश और विकासशील देश। तो इसमें चौथा ऑप्शन सही है, भारत एक विकासशील देश है। अभी भी हम विकास की ओर अग्रसित हैं, पूर्ण रूप से विकसित नहीं हुए हैं, तो इसलिए हमारा देश क्या है, एक विकासशील देश है। और विकसित देशों में की श्रेणी में जैसे है कि आपका रूस, जापान, चाइना, ये क्या है, विकसित देशों की श्रेणी में आते हैं। एक सौ पचपन नंबर प्रश्न आपका दिया है कि सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? तो सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह भैया बृहस्पति ग्रह है, ध्यान रखना, ये सबसे बड़ा ग्रह है।
एक सौ छप्पन नंबर प्रश्न आपका दिया कांजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान भारत के किस राज्य में स्थित है? तो काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान असम में है और यहाँ के ये प्रसिद्ध किसके लिए? तो हाथी और गैंडों के लिए प्रसिद्ध है काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान। एक सौ छप्पन नंबर का राइट आंसर आपका हो जाएगा असम। एक सौ सत्तावन नंबर प्रश्न आपका दिएगा पारादीप बंदरगाह कहाँ स्थित है? ये पहले इसके पिछले वाले जो मॉडल पेपर में उसमें भी था, तो ध्यान रखना ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है। पारादीप बंदरगाह कहाँ है? उड़ीसा में आपका स्थित है। दूसरा वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। एक सौ अट्ठावन नंबर प्रश्न दिया गया है, विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? दो अक्टूबर, चौबीस अक्टूबर, उन्नीस नवंबर, पाँच जून। तो विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है भैया पाँच जून को। उनसठ नंबर प्रश्न आपका दिया गया है कि भारत में कितने राज्य व केंद्र शासित प्रदेश हैं? तो भैया अभी जो आपका दिया गया है, देखो बदलाव बदलाव के बाद जब जम्मू कश्मीर को दो भागों में बांट दिया गया, जम्मू कश्मीर और लद्दाख में, तब इसका संशोधित रूप हुआ अट्ठाईस राज्य और आठ केंद्र शासित प्रदेश। चौथा वाला ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न आपका एक सौ साठ नंबर दिया गया, भारत और चीन के मध्य की सीमा रेखा को क्या कहते हैं? तो भारत और चीन की जो मध्य रेखा है, जो बीच में रेखा है, उसको क्या कहते हैं? सीमा रेखा को मैकमोहन लाइन। ये आपको ध्यान रखना है। और रेड क्लिफ रेखा की जो कहते हैं, तो भारत और पाकिस्तान के बीच में जो रेखा है उसको रेड क्लिफ रेखा कहते हैं। और डूरंड रेखा आपकी भारत और पाकिस्तान के बीच में जो सीमा रेखा है उसको आपको क्या कहते हैं? अफगानिस्तान और भारत के बीच की सीमा रेखा डूरंड रेखा कहलाती है, डूरंड लाइन कहलाती है। रेड क्लिफ रेखा भारत और पाकिस्तान के बीच में, और मैकमोहन रेखा ये कहाँ है? तो चीन और भारत के बीच में। तो ये ध्यान रखना है। और इस प्रकार से आपके ये तीस प्रश्न कंप्लीट होते हैं। तो ये वीडियो आपको कैसी लगी है एक बार सभी लोग अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।